पुलिस आयुक्त थे परमवीर सिंह या किसी गैंग के डॉन? गिरफ्तार दो पुलिस इंस्पेक्टरों ने खोला वसूली का राज। मैं rafique kamdar, Hindustani reporter में आपका स्वागत है। कुछ अरसा पहले ठाणे तथा Mumbai के पूर्व पुलिस आयुक्त, जिनके पास फिलहाल होमगार्ड विभाग का चार्ज था, परमवीर सिंह, इनके समेत कई पुलिस अधिकारियों और बिचौलियों के खिलाफ Mumbai तथा ठाणे में अलग अलग हफ्ता वसूली की यानी एक्सटॉर्शन की केसेस दर्ज हुई थी। Mumbai के मरीन ड्राइव पुलिस स्टेशन में श्याम सुंदर अग्रवाल ने अपनी शिकायत दर्ज कराई थी, जिसमें परमवीर सिंह पुलिस आयुक्त, Mumbai पुलिस के अपराध पुलिस उपायुक्त अकबर पठान और अन्य कई अधिकारियों के नाम श्याम सुंदर अग्रवाल ने दिए थे। अपनी शिकायत में श्याम सुंदर अग्रवाल ने बताया था कि किस तरीके से उनके मीरा भाईंदर के आवास तथा निवास पर और Mumbai के मकान पर दो इंस्पेक्टरों ने छापेमारी कर व्हाट्सएप चैट के जरिए उनसे फिर वसूली की थी 50 लाख रुपए की। ये दोनों पुलिस इंस्पेक्टर नंदकुमार गोपाले, जो कि Mumbai पुलिस क्राइम ब्रांच में काम कर चुके हैं और काफी उन्होंने नाम भी कमाया था। दूसरी महिला पुलिस अधिकारी है, महिला पुलिस इंस्पेक्टर है आशा कोरके। इन दोनों को स्टेट सीआईडी यानी राज्य सेंट्रल इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट सोमवार 8 नवंबर को इन दोनों को इस एजेंसी ने गिरफ्तार किया। गिरफ्तारी के बाद इन्हें दूसरे दिन यानी मंगलवार 9 नवंबर को Mumbai के एस्प्लानेड किला कोर्ट में पेश किया गया, जहां से इन्हें 7 दिन के लिए पुलिस कस्टडी में रखने का आदेश कोर्ट ने दिया है। यह पूरा घटनाक्रम जो है ये अब पूर्व पुलिस आयुक्त ठाणे तथा Mumbai परमवीर सिंह की मुश्किलें बढ़ाते जा रहा है। किस तरह से श्याम सुंदर अग्रवाल से 50 लाख की फिरौती वसूली थी, इसका पूरा सनसनीखेज खुलासा सीआईडी के पास पीआई नंदकुमार गोपाले और पीआई आशा कोरके ने किया है। अब इसके चलते आपको बता दें कि परमवीर सिंह की मुश्किलें बढ़ती चली जा रही है। परमवीर सिंह फिलहाल किसी को खोजे नहीं मिल रहे हैं, ढूंढे नहीं मिल रहे हैं और उनकी झलक तक नहीं दिख रही है। कहां है परमवीर सिंह? परमवीर सिंह जिन्हें ठाणे पुलिस आयुक्त होने का मान मिला, Mumbai पुलिस आयुक्त होने का मान मिला, लेकिन अब सच्चाई सामने जो आ रही है तो वो ये बता रही है कि परमवीर सिंह पुलिस आयुक्त थे या किसी वसूली का गैंग चलाने वाले गैंग के वो डॉन थे, क्या थे। जिस तरह से एक के बाद एक हफ्ता वसूली के केसेस यानी एक्सटॉर्शन की केसेस उनके खिलाफ दर्ज हुई है और अब ये पहला मामला मरीन ड्राइव पुलिस स्टेशन का, जिसमें अब पुलिस ने नॉन बेलेबल वारंट यानी गैर जमानती वारंट उनके खिलाफ जो है सीआईडी ने मांग की है कोर्ट से कि जारी किया जाए। पूरा वसूली का ये रैकेट केतन तन्ना अन्य के खिलाफ जो है, ये वसूली के रैकेट के तहत जो है इसके चीफ नजर आ रहे, इसके मुखिया गैंग लीडर नजर आ रहे परमवीर सिंह। अब परमवीर सिंह ने पहले पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख पर 100 करोड़ की वसूली हर माह एपीआई सचिन वाजे के जरिए कराने का आरोप लगाया था, मगर ईडी के मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में फिलहाल अनिल देशमुख की मुश्किलें तो जरूर बढ़ी है, मगर दूसरी तरफ अनिल देशमुख की टांग खींचने वाले तबादला हुआ था एंटीलिया विस्फोटक केस के बाद परमवीर सिंह का, तो उससे नाराज हुए परमवीर सिंह ने ये लेटर बॉम्ब डाला था और 100 करोड़ की वसूली सचिन वाजे के जरिए अनिल देशमुख करवाते हैं प्रति माह, वो भी ऐसा आरोप लगाया था। और अब हाल ही में उन्होंने एक एफिडेविट देकर कहा है कि उनके पास इन आरोपों की पुष्टि करने के लिए कोई दूसरा सबूत नहीं है। मगर अब परमवीर सिंह खुद के जाल में पूरी तरह से फंस चुके हैं और ये धीरे धीरे कोर्ट में और सीआईडी की जांच में साबित होता जा रहा है कि परमवीर सिंह एक आईपीएस पुलिस अधिकारी नहीं बल्कि हफ्ता वसूली करने वाले गैंग के डॉन ही साबित हो रहे हैं और यह सच्चाई सामने आ रही है। 7 दिन की पुलिस कस्टडी नंदकुमार गोपाले और आशा कोरके, इन दोनों पीआई की जो मिली है उसमें अब कई और राज सामने आने बाकी है। आपको बता दें इसमें संजय पुनमिया वो पहले आरोपी थे जो कि परमवीर सिंह के बेहद करीबी माने जाते हैं, जिन्हें गिरफ्तार किया गया था और इन्होंने श्याम सुंदर अग्रवाल से करोड़ों रुपए ऐंठे हैं परमवीर सिंह के नाम से। परमवीर सिंह उसमें शामिल भी थे और उनकी कई प्रॉपर्टीज पे कब्जा भी किया है, ऐसा श्याम सुंदर अग्रवाल का अपनी शिकायत में पूरा आरोप है। अब देखते हैं कि जैसे जैसे सीआईडी की जांच आगे बढ़ेगी तो नए नए क्या राज खुलते हैं।